जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ। दोस्तों, द आठ बज के अड़तीस मिनट हुई है, आठ बज के अड़तीस मिनट और ग्यारह अक्टूबर 2021। तो आज 900 के ऊपर क्लोजिंग आ गई है, नौ नाइन हंड्रेड के ऊपर क्लोजिंग आ गई है और मेरा आज से यूट्यूब चैनल से विदाई। मतलब जब अगर सोलह पाँच सौ नवंबर तक नहीं आ पाता है, सोलह पाँच सौ जो कि मैंने बोला, तब तक मैं यूट्यूब में नहीं आऊँगा। और अगर किसी कारण से नवंबर तक ये आया ही नहीं तो मैं लाइफ टाइम भी यूट्यूब में नहीं आऊँगा। Life time, throughout my life मैं इस चैनल में नहीं आऊँगा। तो मुझे इतना कॉन्फिडेंस है कि सोलह पाँच सौ छोड़िए, ये सोलह हज़ार भी आएगा। तो ये जो मंथली वाला ई एम ए है, अब देखिए मैंने आपको बोला था ये ज़रूर चेंज होगी। तो टेन ई एम ए अब क्योंकि निफ्टी अठारह हज़ार तक पहुंच गया था तो ये फिफ्टीन एट फोर्टी वन आ गया। अब इसका और ज़्यादा बढ़ने का चांस नहीं है, यानी कि पंद्रह हज़ार नौ सौ पचास तक तो एट एनी कॉस्ट नवंबर तक आएगा मार्केट, नवंबर तक। यानी कि अब मैं आपको एक चीज़ और बोलता हूँ, सोलह पाँच सौ नहीं आएगा तो मैं यूट्यूब में ही नहीं आऊँगा, ठीक है, टिल नवंबर। और सोलह हज़ार नहीं आता है तो मैं लाइफ टाइम नहीं आऊँगा। सोलह पाँच सौ अगर नवंबर तक नहीं आता है तो मैं लाइफ टाइम भी नहीं आऊँगा। जब तक सोलह पाँच सौ नहीं आता है तब तक मैं यूट्यूब में नहीं आऊँगा, यानी कि नवंबर तक डेडलाइन। अगर नवंबर तक सोलह पाँच सौ भी नहीं आता है तो मैं लाइफ टाइम भी नहीं आऊँगा। मैंने जो पचास हज़ार सब्सक्राइबर इतने मेहनत से बनाए वो भी मैं त्याग दूंगा, ये मेरा वादा। और मेरी स्टडी पे मुझे फर्म बिलीफ है कि मार्केट एट एनी कॉस्ट अठारह चार सौ के ऊपर नहीं जा सकता, एट एनी कॉस्ट, ठीक है, अठारह चार सौ। हालांकि आज नौ सौ के ऊपर क्लोजिंग हो गया, तो इसीलिए मैं ये वीडियो बनाया और नथिंग एल्स। अब आप लोग बाकी लोगों का वीडियोस देख के अपना व्यूज़ देखिए। बाकी आपको I R C T C मैंने बताया था, वो एज इट इज़ आप देख लो, गिर ही रहा है। आज तो I R C T C forty seven fifty seven आ गया। मैंने फोर्टी फोर हंड्रेड का टारगेट आपको बोला था, पाँच सौ रुपया नीचे का। तो आज के मार्केट में भी I R C T C नीचे ही था। कोटक बैंक को देख लो, आज के मार्केट में भी उन्नीस सौ अठहत्तर। तो ये थे। Anyway my target is sixteen five hundred at any cost, और मेरा पर्सनल टारगेट सोलह हज़ार है और पंद्रह आठ सौ है, क्योंकि अब ये ई एम ए आठ सौ चालीस पे आ गई है, ठीक है। इस ई एम ए का मेरा टारगेट रहेगा, यानी कि ये ई एम ए टच होगी नवंबर तक, चाहे ये सोलह पे रहे, ये मेरा टारगेट है। लेकिन सोलह पाँच सौ अगर नहीं आता है तो मैं तब तक यूट्यूब में नहीं आ रहा हूँ, और अगर ये नवंबर तक आता ही नहीं है तो मैं लाइफ टाइम भी नहीं आता। And it's a man of it's it's my word to everyone who are my viewers. जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ, जय हिंद, लव यू।